हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से हमारी एक और न्यू वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने घर का 50% तक बिजली का बिल कैसे कम कर सकते हैं। दोस्तों आप स्टेप बाय स्टेप हमारी वीडियो को देखेंगे और समझेंगे दोस्तों आपके मन में कोई भी सवाल नहीं बचेगा कि बिजली का बिल कैसे कम कर सकते हैं। दोस्तों आपने यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियो देखी होंगी जो अलग-अलग तरीके से आपको बिजली का बिल कम करने का तरीका बताते हैं। दोस्तों वह सारे तरीके गलत होते हैं, वह इलीगल होते हैं। दोस्तों हम आपको ऐसा तरीका बताएंगे आज, वह इलीगल भी होगा जिससे आपका बिजली का बिल बहुत कम आएगा। तो दोस्तों आप यह जानना चाहते हैं कि आपके घर का बिजली का बिल कैसे कम आए, तो दोस्तों आप वीडियो को एंड तक देखिए और वीडियो में नए हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि दोस्तों आपका एक सब्सक्राइब हमारे लिए बहुत ही अमूल्य है। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि बिजली का बिल कैसे कम करें। तो दोस्तों यह हमारा सब मीटर है। दोस्तों आपके घरों में, सबके घर में ऐसा ही मीटर लगा होगा। तो दोस्तों इसमें ही हमारा मीटर में रीडिंग शो होता है और आपको जो रीडिंग शो होता है दोस्तों वही वही उसी में हमको वाटेज दिखाता है, पावर फैक्टर दिखाता है, कितना यूनिट हमने खर्च किया है वो सब दिखाता है। दोस्तों कौन सा तारीख है, कितना वाट लोड चल रहा है। तो दोस्तों इस तरह के मीटर में हमको सारी चीज़ें दिखाई देती हैं क्योंकि यह डिजिटल मीटर होता है। अब दोस्तों आपको जो दिख रहा है ये ब्लैक वाला बटन, दोस्तों यहाँ पे आपको प्रेस करके रखना है और हमको देख कुछ फंक्शन शो हो जाएंगे जिसमें हमारा मीटर की रीडिंग दिखाई देगा, वाटेज दिखाई देगा, पावर फैक्टर दिखाई देगा। तो दोस्तों आपको इसको एक, एक सेकंड या एक से दो या तीन सेकंड को आपको इसको प्रेस करके देखना है और इसमें अलग से ही एक जो उसके बारे में जानकारी होती है, वाटेज के बारे में, पावर फैक्टर के बारे में आ जाता है। तो दोस्तों इसको दबा के रखने पर कुछ इस तरह से आपको डब्लू वाला चिन्ह दिखता है। तो दोस्तों यह वाटेज है। आप सपोज कीजिए कि हमारे घर में जो लोड है वह एक हज़ार वाट के समथिंग चल रहा है। आपके घर में डिफरेंस डिफरेंस वाटेज का लोड होगा, जितना लोड होगा और दोस्तों वह आपको यह मीटर शो कर देगा। तो दोस्तों हमारे घर में जो अभी फ़िलहाल लोड चल रहा है वह है एक हज़ार वाट। दोस्तों हम इसको दोबारा एक बार और प्रेस करेंगे तो दोस्तों हमारा कुछ इस तरह से पावर फैक्टर दिखाएगा। तो दोस्तों यह हमारा पावर फैक्टर है जीरो पॉइंट फिफ्टी, जो दोस्तों बेस्ट पावर फैक्टर होता है घरों की वायरिंग के लिए। आपको दोस्तों इसी तरह से थोड़ा-थोड़ा इसको दबा के रखना है और आपको यह सारी रीडिंग शो हो जाएंगी। आपको उसमें डेट भी दिखाएगा, टाइम भी दिखाएगा, रीडिंग भी दिखाएगा। दोस्तों यह जो मीटर लगे हुए हैं डिजिटल मीटर, यह दोस्तों पिछले सिक्स मंथ का भी यूनिट दिखाते हैं। दोस्तों यह हम चार्ट के माध्यम से आपको समझाएंगे कि हमें कौन कहाँ पे कितना पावर फैक्टर और कितने कितने उस कितनी रीडिंग का हमें वो लगाना है कैपेसिटर। तो दोस्तों हमने एक तरफ का पावर फैक्टर दिखाया है दोस्तों और एक तरफ हमने वाटेज दिखाए हैं। तो दोस्तों इसमें जो हमने पहले दिखाया वो एक हज़ार वाट, और यदि एक हज़ार वाट हमारे घर में लोड है और जीरो पॉइंट फाइव फिफ्टी यानी कि तो अगर पावर फैक्टर है तो वहाँ पे हमारा पचानवे पॉइंट सिक्स रीडिंग का कैपेसिटर लगेगा। और दोस्तों हमारे घर में यदि एक हज़ार वाट है और पॉइंट छः जीरो पावर फैक्टर है तो वहाँ इकहत्तर पॉइंट सात एम एफ डी का कैपेसिटर लगेगा। तो दोस्तों हमारे इस तरह से हम देख सकते हैं जैसे जैसे दोस्तों हमारा पावर फैक्टर घट रहा है, हमारे जो कैपेसिटर है दोस्तों उसका रीडिंग घट रहा है। सॉरी दोस्तों, जैसे जैसे हमारा पावर फैक्टर बढ़ रहा है उसी तरह से हमारी जो कैपेसिटर है दोस्तों उसकी रीडिंग घट रही है। तो दोस्तों इस तरह से हमने यहाँ पे शो किया है पचास पाँच हज़ार सॉरी पाँच हज़ार वाटेज लोड के लिए हमने यहाँ पे चार्ट शो किया है। दोस्तों आप इस चार्ट का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और आप अपने पास रख सकते हैं और देख सकते हैं कि हम किस तरह से अपने घरों में कैपेसिटर लगाएं। दोस्तों यह कैपेसिटर की मदद से हमारा जो बिजली का बिल है वह पचास परसेंट तक कम आ सकता है। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही और हम मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में और किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि दोस्तों आपका एक सब्सक्राइब हमारे लिए बहुत ही अमूल्य है। बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड, जय हिंद। तो दोस्तों इस ड्राइंग के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि आप अपने घर का बिजली का बिल कैसे कम कर सकते हैं। दोस्तों सपोज कीजिए सबसे पहले हमारा लाइट जो आता है दोस्तों वो पोल पे आता है। पोल से हमारा न्यूट्रल और फेस हमारा आता है मीटर में। मीटर से दोस्तों जो आउटपुट होता है वह जाता है हमारा एमसीबी बॉक्स में। आप देख सकते हैं ड्राइंग हमने कुछ इस तरह से बना रखी है। एमसीबी बॉक्स तो दोस्तों डायरेक्ट जो सप्लाई जाती है न्यूट्रल फेस की वह जाती है हमारे होम में, और होम से जाती है दोस्तों हमारे जितने भी घर में सभी अप्लायंसेस लगे हुए हैं उनमें, क्योंकि दोस्तों एक अप्लायंसेस को चलाने के लिए हमें न्यूट्रल और फेस की ज़रूरत पड़ती है, इसीलिए दोस्तों हमें घरों में सिंगल फेस की सप्लाई दी जाती है। अब दोस्तों हमको बिजली का बिल कम करने के लिए हमको दो कैपेसिटर लेने वाले हैं। दोस्तों इन कैपेसिटर का जो कितने माइक्रोफैराड का हमें कैपेसिटर लगाना है वह हम वीडियो के लास्ट में बताएंगे। तो दोस्तों यह हमने दो कैपेसिटर ले रखे हैं और हमने दोनों दोनों कैपेसिटर का एक एक वायर दोनों कैपेसिटर में आपस में जोड़ दिया है। तो दोस्तों हमने दोनों कैपेसिटर का एक एक वायर फेस से जोड़ दिया है और हमने दूसरे कैपेसिटर का दोनों वायर को हमने न्यूट्रल से जोड़ दिया है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से दोस्तों हमने जोड़ दिया है इन दोनों को। आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। दोस्तों यह जो तरीका है वह बिल्कुल लीगल तरीका है। दोस्तों हमने जो आपको बता रहे हैं वह बिल्कुल लीगल तरीका है, इस कोई लीगल सॉरी इलीगल तरीका नहीं है। दोस्तों यूट्यूब में जो बहुत से लोग वीडियो दिखाते हैं वह इलीगल तरीके से दिखाते हैं कि बिजली का मीटर कैसे कम करें। अब दोस्तों कैपेसिटर हमारा तब काम अच्छा करेगा जब हमको दोस्तों अपने घर का लोड पता हो कि हमारे घर में कितना लोड चल रहा है, कितना हमारा पावर फैक्टर चल रहा है। तो दोस्तों इस तरह से हम लोड को जान कैसे जान सकते हैं कि हमारे घर में कितना लोड चल रहा है या फिर कितना पावर फैक्टर है। अब दोस्तों आप सोचेंगे कि पावर फैक्टर क्या होता है, तो दोस्तों इस पर मैं अलग सेपरेट वीडियो बना दूंगा पावर फैक्टर क्या होता है और हम अपने घर का लोड कैसे जान सकते हैं। इस पे दोस्तों हमने पहले ही एक वीडियो बता रखी है कि बना सॉरी बना रखी है कि अपने घर का लोड हम कैसे पता कर सकते हैं कि हमारे घर में कितना लोड चल रहा है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कैपेसिटर का हमने कनेक्शन कुछ इस तरह से किया है, आपको भी सेम कर लेना है। एक बार और हम आपको समझा देते हैं। जो दोस्तों पोल से जो हमारा न्यूट्रल फेस मिलता है वो हमारा डायरेक्ट मीटर में जाता है और मीटर से दोस्तों आता है तो हमारा एमसीबी बॉक्स में जाता है और एमसीबी बॉक्स से जो आउटपुट होता है दोस्तों वह न्यूट्रल फेस डायरेक्ट हमारा घर में जाता है। और हमने यहाँ पे जो कैपेसिटर लगाए हैं दोनों कैपेसिटर का एक एक वायर हमने फेस के वायर में कनेक्ट कर दिया है और दोनों कैपेसिटर का एक एक वायर हमने न्यूट्रल में कनेक्ट कर दिया है। तो दोस्तों आगे हम आपको बताएंगे कि पावर फैक्टर कैसे हम अपने बिजली मीटर में देख सकते हैं और हम वाटेज को, जैसे हमारा कितना वाट घर में लोड चल रहा है उसको हम कैसे देख सकते हैं। दोस्तों यह जो मीटर होते हैं अब फुल ऑटोमेटिक मीटर होते हैं, डिजिटल मीटर होते हैं जो अब लग रहे हैं। जो दोस्तों पहले मीटर लगते थे उनमें हमारी नंबरिंग चलती थी, बट इस तरह के मीटर में हमारा सब कुछ शो हो जाता है। दोस्तों अगर आप अपने घर का फेस या न्यूट्रल वायर को भी बाईपास कर लेंगे तो यह मीटर हमको बता देता है कि हमारा फेस का वायर या न्यूट्रल का वायर बाईपास हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह के मीटर से छेड़छाड़ी करना सही नहीं है और यह लीगल होता है। तो दोस्तों हम बताते हैं आपको कि हम अपने मीटर में वाटेज कैसे ज्ञात कर सकते हैं। तो दोस्तों इसको जानने के लिए सबसे पहले हमें अपने मीटर के पास जाना होगा।